गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, ये वीडियो D.El.Ed.4th sem के स्टूडेंट्स के लिए है, सब्जेक्ट Hindi. जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जब रेगुलर क्लास चल रही थी उस समय आपका फोर्थ सेमेस्टर स्टार्ट हो चुका था और फोर्थ सेमेस्टर में Hindi सब्जेक्ट में हमने आपके चैप्टर वन और चैप्टर टू कंप्लीट कर दिया था। चैप्टर थ्री स्टार्ट होना है तो हम इसी के आगे से ही स्टार्ट करते हैं चैप्टर थ्री से, जिसका नाम है दिए गए अनुच्छेदों के शीर्षक लिखना। तो चैप्टर थ्री हम स्टार्ट करते हैं। जैसा कि हम देख रहे हैं यहाँ पर हमारे सामने कुछ पैराग्राफ या अनुच्छेद या अपठित गद्यांश दिए गए हैं और हमें इसमें इनके शीर्षक को लिखना है। इसके लिए हमें क्या करना होगा, इसके लिए हमें इन पैराग्राफ को या इन अनुच्छेदों को हमें ध्यान से पढ़ना होगा और क्या इनका उचित शीर्षक हो सकता है, हमें इसके बारे में सही आंसर लिखना होगा, जो कि आपके पेपर में इसी प्रकार से आएंगे। तो जैसा कि हमारे सामने हम देख रहे हैं कि कुछ अनुच्छेद दिए हुए हैं, इन अनुच्छेदों को हम ध्यान से पढ़ते हैं और उसके बाद इनका पर्टिकुलर एक शीर्षक क्या हो सकता है उसको हमें यहाँ पर आंसर के रूप में लिखना है। पहला अनुच्छेद दिया हुआ है जैसे कि संघर्ष ही जीवन है, ऐसा कोई भी काम नहीं है जिसके लिए आपको संघर्ष ना करना पड़े, दौड़ धूप ना करनी पड़े और शक्ति ना लगानी पड़े। इस तरह से पूरा आप पढ़ सकते हैं इसमें जो कि दिया हुआ है। तो इसको जब हम पूरा पढ़ लेते हैं तो हम देखते हैं कि इसका सही शीर्षक क्या हो सकता है। तो इसका सही शीर्षक हम समझ सकते हैं कि यहाँ पर जीवन एक संघर्ष, इस तरह से इसका एक सही शीर्षक हो सकता है। अगर ये बहुविकल्पी के रूप में प्रश्न आता है तो हम उसके हिसाब से जो हमें हमारे ऑप्शन में दिए होंगे उसको हम ध्यान से समझते हुए फिर उसका हम शीर्षक लिखेंगे। इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम इस अनुच्छेद को ध्यान से पहले पढ़ें। इसी प्रकार से शीर्षक दो और तीन में और चार में भी शीर्षकों को लिखना है कि करके इन अनुच्छेदों को ध्यान से पढ़ते हुए इनके शीर्षक को हम लिखेंगे। तो इसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट बात यही है कि हम जो भी अनुच्छेद दिया हुआ है उसको हम पहले ध्यान से पढ़ें, फिर हम उसके शीर्षक क्या हो सकते हैं, उसका टॉपिक क्या हो सकता है, हमें उसका टॉपिक बताना है कि इसका सबसे सटीक या सबसे सही इसका शीर्षक क्या हो सकता है। तो ये चैप्टर थ्री जो है ये इसी पर ही बेस्ड है कि हमारे सामने कुछ अनसीन पैसेज आएंगे, कुछ अपठित गद्यांश आएंगे और हमें उन गद्यांशों को ध्यानपूर्वक पढ़ करके उसका उचित शीर्षक बताना है।
इसके अलावा हम इसमें कुछ और बातें ऐड करना चाहेंगे जो कि आपके आगे आने वाले भविष्य में सी टेट या T T U P T T के एग्ज़ाम में भी आपके काम आएंगे। ये अपठित गद्यांश जो हैं वो आपके सी टेट और यू पी टेट में भी बहुत इंपॉर्टेंट है, वहाँ पर आते ज़रूर हैं ये। तो इसमें हमें क्या करना है, इस ये अपठित गद्यांश से कुछ क्वेश्चन, चार पाँच या छः क्वेश्चन लगभग आते हैं, वहाँ पर भी हमें इनके आंसर देने होते हैं। तो हम इसके लिए क्या करते हैं, इसके लिए भी एक हम ट्रिक का इस्तेमाल करते हैं। आमतौर पर जब भी ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो एक सिस्टम, एक नियम के अकॉर्डिंग पूछे जाते हैं। हमारे सामने कोई भी अपठित गद्यांश होता है और उसमें निर्देश में लिखा रहता है कि उपरोक्त अपठित गद्यांश को ध्यान से पढ़ें और संख्या इतने से इतने तक इस, इससे आंसर दें, इस अपठित गद्यांश से। तो <clears throat> इसमें हमें करना क्या होता है, हम जब जो क्वेश्चन दिए रहते हैं, जो प्रश्न दिए रहते हैं, उन प्रश्नों को हम एक एक करके ध्यान से पढ़ते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहला प्रश्न जो दिया हुआ होगा उस प्रश्न को हम ध्यान से पढ़ेंगे और उसको पढ़ते हुए फिर हम देखेंगे कि ये इस प्रश्न में पूछ क्या रहा है, और उसके बाद फिर हम सबसे स्टार्टिंग की लाइंस में, सबसे ऊपर वाली लाइन में उसका आंसर ढूंढने की कोशिश करेंगे। इसके बाद फिर अगला क्वेश्चन होगा, वो उसके थोड़ा सा नीचे होता है, और अगला क्वेश्चन होता है वो थोड़ा सा और नीचे होता है, और सबसे लास्ट क्वेश्चन जो होता है वो पूरे पैराग्राफ का एक सार होता है। तो इस प्रकार से अपठित गद्यांश के आंसर लिखने का भी एक तरीका होता है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं चैप्टर थ्री में आपके अनुच्छेदों के शीर्षक लिखना ये है, और इस प्रकार से आपको अनुच्छेदों को ध्यान से पढ़ करके उनके शीर्षक को लिखना है। तो आशा करते हैं ये आपको चैप्टर समझ में आया होगा। अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न या कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप हमको इससे संबंधित कॉल करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।